ए माधव, इसकी तो ऐ ऐ भी बंद हो गई। तुम लोग भी खामखा मुझे।
अब तू सुनेगा मेरी आवाज?
2023 में काफ़ी ज़्यादा एक्शन मूवीज़ आई थी, जिन्हें देख के एक्शन मूवीज़ से मन भर गया है। और आप भी अब मेरी तरह comedy movies देखना चाहते हो तो ये वीडियो बस आपके लिए ही है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम top ten upcoming comedy movies के बारे में जानेंगे, जो आपको हंसा हंसा कर आपका पेट दर्द कर देंगी। सो वीडियो काफ़ी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग होने वाली है। So let's begin.
वाह, बहुत सुंदर है बे।
नंबर टेन पर आती है तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया, और ये मूवी शाहिद कपूर और कृति सेनन की आने वाली science fiction romantic comedy film होने वाली है, जिसमें कृति सेनन एक रोबोट का रोल प्ले करेंगी। इस मूवी का ऑफिशियल ट्रेलर भी रिलीज हो चुका है और तीन मिनट के ट्रेलर में ही हमको बहुत फनी सीन्स देखने को मिले हैं, तो सोचिए मूवी में क्या होने वाला है। मूवी की स्टोरी इंटरेस्टिंग लग रही है। इसके अलावा इस मूवी को नौ फरवरी दो हज़ार चौबीस को रिलीज किया जाएगा।
चाहते हैं कि मैं पूरी दिल्ली में आग लगा दूं?
नहीं नहीं सिफ्रा, वो ऐसी मजाक कर रही हैं।
ओह जोक।
नंबर नाइन पर आती है जॉली एल एल बी थ्री, और जॉली एल एल बी थ्री Akshay Kumar और अरशद की आने वाली कॉमेडी ड्रामा फिल्म होने वाली है। ये film Jolly L L B series का थर्ड पार्ट होने वाला है। इसके पिछले दोनों ही पार्ट पब्लिक को काफ़ी ज़्यादा पसंद आए थे। जहां जॉली एल एल बी में हमको अरशद वारसी देखने को मिले थे, वहीं जॉली एल एल बी टू में हमको Akshay Kumar देखने को मिले। और मैं आपको बता दूं तो जॉली एल एल बी थ्री में हमको ये दोनों ही देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, जॉली एल एल बी थ्री में हमको Akshay Kumar और अरशद वारसी दोनों देखने को मिलेंगे, वो भी एक दूसरे के खिलाफ केस लड़ते हुए दिखाई देंगे। जज भी वही सेम होगा जो दोनों के पार्ट में था। इसके अलावा इस मूवी को दो हज़ार पच्चीस में रिलीज किया जाएगा।
कानून के हाथ लंबे होते हैं, घंटा लंबे होते हैं, ढकोसले हैं सब, बकवास।
इसके बाद नंबर एट पर आती है राजा साहब, और राजा साहब प्रभास के आने वाली कॉमेडी हॉरर फिल्म होने वाली है, जिसमें प्रभास हमको एक्शन करते हुए नहीं बल्कि कॉमेडी करते हुए दिखाई देंगे। हमने प्रभास का एक्शन तो बहुत बार देख लिया है, लेकिन अब की बार हम प्रभास की कॉमेडी भी देखेंगे। इस फिल्म में जितना ही हॉरर होगा उतनी कॉमेडी होगी। ऐसे में मैं तो इस फिल्म के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। इसके अलावा इस मूवी को दो हज़ार चौबीस के एंड में रिलीज किया जाएगा पैन इंडियन लेवल पर। नंबर सेवन पर आती है एक अनटाइटल फिल्म। इस फिल्म के लीड रोल में हमको सबके फेवरेट डुओ संजय दत्त और अरशद वारसी देखने को मिलेंगे। इस अनटाइटल फिल्म को सिद्धांत सचदेव डायरेक्ट कर रहे हैं। इस फिल्म का अनाउंसमेंट हो चुका है। इस फिल्म का पोस्टर भी रिलीज हो चुका है। इस पोस्टर में हमको संजय दत्त और अरशद वारसी जेल के अंदर देखने को मिले हैं। इस पोस्टर को देख के सबको लगा था कि ये मूवी मुन्ना भाई एम बी बी एस थ्री होने वाली है, लेकिन ऐसा नहीं है। इस मूवी की शूटिंग लगभग कंप्लीट हो चुकी है और इस मूवी को हम इसी साल दो हज़ार चौबीस के एंड में देख पाएंगे।
कौन है बे? तेरा बाप है बे।
इसके बाद नंबर सिक्स पर आती है स्त्री टू और स्त्री टू काफ़ी बड़ी हॉरर ड्रामा फ़िल्म होने वाली है, जो सीक्वल है 2019 में आई स्त्री मूवी का। स्त्री मूवी काफ़ी बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी बॉक्स ऑफ़िस पर। हाल ही में स्त्री टू मूवी का अनाउंसमेंट भी हो चुका है और इस मूवी में हमको एक बार फिर से राजकुमार राव, श्रद्धा कपूर, अपार शक्ति खुराना और पंकज त्रिपाठी के साथ और भी कई एक्टर्स देखने को मिलेंगे। इसके अलावा इस मूवी को तीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को रिलीज़ किया जाएगा।
प्यार से देखो। अरे हमारी गांड पटी हुई है कहाँ से लाएँगे प्यार?
नंबर फाइव पर आती है welcome to the jungle यानी वेलकम थ्री. और वेलकम थ्री बॉलीवुड की तरफ़ से आने वाली बहुत बड़ी कॉमेडी ड्रामा फ़िल्म होने वाली है। इस सीरीज़ के दोनों ही पार्ट काफ़ी बढ़िया थे। वेलकम टू में हम सभी को Akshay Kumar की कमी बहुत ज़्यादा महसूस हुई थी, लेकिन अब वो वेलकम थ्री में वापस आ चुके हैं। जहाँ दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में हम सभी को Akshay Kumar, परेश रावल, सुनील शेट्टी, संजय दत्त और अरशद वारसी के अलावा और कई सारे एक्टर्स देखने को मिलेंगे। इस मूवी की शूटिंग लगभग कंप्लीट हो चुकी है और ऐसे में इस मूवी को हम क्रिसमस दो हज़ार चौबीस पे देख पाएँगे। इसके बाद नंबर फोर पर आती है गोलमाल फाइव और गोलमाल फाइव रोहित शेट्टी की आने वाली गोलमाल सीरीज़ का पार्ट फाइव होने वाला है। ये मूवी एक कॉमेडी ड्रामा फ़िल्म होने वाली है, जिसके पिछले चारों पार्ट पब्लिक को काफ़ी ज़्यादा पसंद आए थे और इन चारों पार्टों ने बॉक्स ऑफ़िस पर खूब कमाई भी की थी। गोलमाल फाइव को एक बार फिर से रोहित शेट्टी डायरेक्ट करेंगे और इस मूवी में हमको एक बार फिर से अजय देवगन, अरशद वारसी, तुषार कपूर तबू के साथ साथ और भी कई एक्टर्स देखने को मिलेंगे। रोहित शेट्टी की पिछली फ़िल्म सर्कस बॉक्स ऑफ़िस पर डिजास्टर साबित हुई थी, लेकिन अभी हाल ही में रोहित शेट्टी ने कंफर्म किया है कि वो गोलमाल फाइव को जल्दी लाएँगे। ऐसे में इस मूवी को हम दो हज़ार चौबीस में देख पाएँगे।
जैसे क्रिसमस में सब लोग बोलते हैं ना संता आएगा संता आएगा सबको पता है घंटा आएगा।
इसके बाद नंबर थ्री पर आती है भूल भुलैया थ्री और भूल भुलैया थ्री भूल भुलैया सीरीज़ का थर्ड पार्ट होने वाला है। इसके पिछले दोनों ही पार्ट काफ़ी ज़्यादा पसंद आए थे पब्लिक को, जहाँ इसके पहले पार्ट में हमको Akshay Kumar देखने को मिले थे, वहीं इसके दूसरे पार्ट में हमको कार्तिक आर्यन नज़र आए थे। भूल भुलैया के इन दोनों ही पार्ट में आपको कौन सा पार्ट अच्छा लगा comment करके ज़रूर बताएँ। मैं अपनी बात करूँ तो मुझे पहला पार्ट अच्छा लगा था जिसमें Akshay Kumar सर थे। इस मूवी की ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी हो चुकी है और रिपोर्ट के माने तो इस मूवी की शूटिंग काफ़ी जल्दी खत्म होने वाली है। इसके अलावा इस मूवी को हम दिवाली दो हज़ार चौबीस में देख पाएँगे। इसके बाद नंबर टू पर आती है लापता लेडीज़ और लापता लेडीज़ बॉलीवुड की तरफ़ से आने वाली बहुत बड़ी कॉमेडी ड्रामा फ़िल्म होने वाली है। इस मूवी को किरण राव डायरेक्ट कर रही हैं और इस मूवी के आमिर खान प्रोड्यूसर होने वाले हैं। और आपको तो पता ही होगा कि आमिर खान की स्क्रिप्ट सिलेक्शन कितनी तगड़ी है, तो इस मूवी में कुछ खास बात होगी तभी उन्होंने इस मूवी को चूज़ किया है। इस मूवी में स्टोरी देखने को मिलेगी एक ऐसे आदमी की जिसकी ट्रेन में बेबी चेंज हो जाती है। इस मूवी का ट्रेलर हाल ही में रिलीज़ हुआ है, जिसमें हमको भर भर के कॉमेडी देखने को मिली थी और इस मूवी को मार्च 2024 में रिलीज़ किया जाएगा।
वाह।
बहुत सुंदर है वे।
इसके बाद आखिरी और नंबर वन पर आती है hera pheri 3 और hera pheri 3 बॉलीवुड की तरफ से आने वाली most awaited comedy drama film होने वाली है। इसका इंतजार हम सभी लोगों को काफ़ी सालों से था। और hera pheri 3 hera pheri सीरीज का थर्ड पार्ट होने वाला है। रिपोर्ट की माने तो इस मूवी की शूटिंग शुरू होने वाली है और इस मूवी को हम 2025 के एंड में देख पाएंगे।
बाबूराव है?
नहीं देवी प्रसाद है बोल। साला रख दिया तो भी बात।
तो दोस्तों यही थी हमारी 10 आने वाली कॉमेडी फिल्में जिनके लिए मैं बहुत एक्साइटेड था। वैसे आप किस मूवी के लिए एक्साइटेड हो comment करके जरूर बताना। और ऐसी वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत और research लग, सो मेरी मेहनत का ख्याल करते हुए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।